सबसे पहला मेरा जो प्लैटफॉर्म है फ़र एजुकेशन स्पेशली मैथेमेटिक्स वो यूट्यूब पे चैनल है तीनों प्लैटफॉर्म्स का नाम एक ही है इसलिए इनका नाम मैं बाद में आपको बताता हूँ और सेकंड फेस्बुक पे पेज है और थर्ड वान फेस्बुक ग्रुप है आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना है मेरे फेस्बुक पेज को लाइक करना है और मेरे फेस्बुक ग्रुप को जॉइन कर लीजिए ताके जो भी मैं अपलोड करूँ वो आप तक पहुंगते रहें इन तीनों प्लैटफर्म का नाम यूनीक स्टाइल ओफ टीचिंग है यूनीक स्टाइल ओफ टीचिंग है ज्टिच зар का न्ट टीज है यूनीक स्टाइल प्ल única Wicka, स्टाइल और मेरे ग्लिच्ट है on my videos and on my channel and finally do not forget to share my videos with your friends and class fellows as well now watch the video lecture number 11 or relating functions past paper से ये question का selection मैंने किया है और lecture 1 to 10 का upload हो चुका है lecture number 11 का upload in process given that f of x is equal to 3x minus 5 evaluate दो पार्ट है इसके पहले पार्ट में f of minus 4 हमने फाइन करना है और second part में f inverse of 7 फाइन करना है ये पार्ट के लिए देखिए f of x is equal to 3x minus 5 positive function है और positive ही value हमने find करनी है उसने f of minus 4 आप से पूशा है तो इसका मतलब ये है कि आप x को replace कर देंगे with minus 4 f of minus 4 is equal to 3 into minus 4 minus 5 then f of minus 4 is equal to minus 12 minus 5 then f of minus 4 is equal to दोनों को sum up करेंगे तो minus 17 आजाएगा जब आपके पास f of x 3x minus 5 होता है उस वकद f of minus 4 का value आपके पास minus 17 आएगा और बी पार्ट f of x जो के positive function है बी पार्ट के लिए हमने fine करना है f inverse of 7 it means सबसे पहले आपको inverse function required है इसको positive function को आप inverse करेंगे सबसे पहले fine करेंगे f of x is equal to y जो के standard मैंने आपको वे बताया है इसके बाद y is equal to 3x minus 5 then आपने x को subject बनाना होता है अब होजाएगा y minus 5 y की तरस आएगा तो plus 5 होजाएगा is equal to 3x हम जोंगे x का value हमने find करना है तो 3 को दूसरी तरफ जाके divide कर देंगे it will be y plus 5 upon 3 is equal to x x का value हमें मिल गया लेकन x जो हमने बनाया है subject तो subject हमेशा left hand पे लिखा जाता है तो आप इसको rewrite करें x is equal to y plus 5 upon 3 अब ये बेसी करें आपका inverse function आ जोका है इसको दोबरा rewrite करें x inverse of x is equal to y को प्लिस करेंगे x के साथ x plus 5 upon 3 अब हमने value जो find करना था वो f inverse of 7 का करना था अब यहाँ पे f inverse of 7 का value प्लिक करें x का तो ये 7 plus 5 upon 3 f inverse of 7 is equal to 7 और 5 को sum up करेंगे और 3 के साथ divide करेंगे 12 upon 3 x inverse of 7 is equal to 12 को 3 के साथ divide करेंगे तो answer आपके पास आजाएगा 4 ये आपका desired answer f inverse of 7 is equal to 4 इसके साथ ही इस question का completion हो है आप लोगों से request है के मेरे channel को currently subscribe दूर करें और मेरे वीडियो को like करें मेरे वीडियो को sharing करें मैंने each and every question को अच्छे तरीके के साथ with good explanation जिसका solution आपको वीडियो में दे दिया है लेकिन इसके बावजूद अगर किसी बच्चे को problem आता है तो मेरे channel में comment करें ताकि उसके difficulties को मैं remove कर सकूँ इसके रावा भी अगर आपके बास problems बाकी वाइते हैं या आप online teaching में interested हैं तो मेरा cell number note कर लिजिए 0321 58 38 264 39 40 31 31 31 32 35